तो पिछले पार्ट में लाइट एलिमेंटल स्पिरिट किसी इंसान के साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए रेडी हो गई थी, जिसके बाद हम देखते हैं कि होली मून अपने पावर का यूज करके इसे हील करने लगता है। लेकिन तभी कमांडर ली के अंदर लाइट एलिमेंटल स्पिरिट के लिए लालच आने लगती है और वो होली मून से कहता है कि इसके लिए शाइनिंग एंजल ग्रुप सबसे ज्यादा सूटेबल है, जिसके वजह से मुझे लगता है कि अगर आप इसे हमें दे सकते हैं तब इसके वजह से एक्सोर्सिज्म पास की ताकत बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन इस पर होली मून उससे कहता है कि लाइट एलिमेंटल स्पिरिट अपने विजडम के साथ में जन्म लेते हैं, इसीलिए वो अपने चॉइस के हिसाब से अपने पार्टनर को खुद ही सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद होली मून एक्सोर्सिज्म पास के सभी लोगों को एक जगह पर इकट्ठा करने का ऑर्डर देता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाओ चेन अपने टीम मेंबर के साथ में बातें कर रहा था, जहां वो इनसे बताता है कि अब हमारे पास में बत्तीस हजार छह सौ बासठ पॉइंट हो गए हैं। तब इसके बारे में सुनकर वेंग युआन कहती है कि यह तो थर्ड प्लेस से बीस हजार ज्यादा है और क्या इसका मतलब ये नहीं है कि हम नंबर वन पे हैं। तब इसके बारे में जानकर लिन सिन भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गया था और कहने लगता है कि मैंने तो इसके बारे में सोचा ही नहीं था कि हमें इस मिशन में इतने ज्यादा मेरिट पॉइंट मिलेंगे। इसके बाद वो इनसे कहने लगता है कि वैसे तो हमें लेवल सेवन वाले डीमन को मारने के लिए दो दो सौ पॉइंट मिलने वाले थे, लेकिन अब इसी के साथ हम में से हर किसी को और तीन सौ पॉइंट मिलेंगे, जिसका यूज करके मैं हंटिंग टावर के बहुत सारी चीजों को खरीदना चाहता हूँ। तभी हम देखते हैं कि चेन का पिगी बीस्ट उसके पास में आता है, लेकिन वो इसे देखते ही खुद से दूर कर देती है और फिर उससे पूछती है कि तुम अभी भी यहाँ पर क्यों हो। यह देख बाकी लोग भी कहने लगते हैं कि इसे तो तुमने लास्ट नाइट में समन किया था, लेकिन आखिरकार अभी तक ये वापस क्यों नहीं गया। तब इस पर चेन कहती है कि मैं भी इसके बारे में नहीं जानती। तभी वो हैरान होते हुए कहती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि फिर से मेरे लिविंग गेट के साथ में कोई गड़बड़ हो गया। जिस पर शायर उससे कहती है कि सबसे पहले तुम्हें अपने सोल कॉन्ट्रैक्ट को चेक करना चाहिए। तब इसकी बात सुनकर चेन अपने सोल कॉन्ट्रैक्ट को चेक करती है और फिर उसे पता चलता है कि उसने पिगी बीस्ट के साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है। अब इसके बारे में पता चलते ही वो रोने लगती है और कहने लगती है कि आखिरकार मेरे साथ में ऐसा कैसे हो गया, क्योंकि मेरा नेटल समन बीस्ट तो असल में बहुत ही छोटा है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बेचारा पिगी बीस्ट भी इस बात से उदास हो जाता है। जिसके बाद चेन बताती है कि नेटल समन बीस्ट समनर के लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट बीस्ट पार्टनर होता है, क्योंकि हर समनर के पास में एक से ज्यादा नेटल समन बीस्ट नहीं हो सकते और इसीलिए अगर उसने किसी के साथ में सोल कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया तब उसके बाद से वो फिर कभी भी चेंज नहीं होगा। और चेन को इसके बारे में तो पता ही नहीं है कि उसने इसके साथ में सोल कॉन्ट्रैक्ट कैसे साइन कर लिया। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि पिगी बीस्ट चेन के पास में आता है और इसे देख ऐसा लग रहा था कि वो उसे मनाने की कोशिश कर रहा हो। इसके बाद वो कहने लगती है कि यांग बेन जाओ इसके लिए मेरे ऊपर हंसने लगेगा। तभी यह सुनकर हाओ चेन उससे कहता है कि तुम्हें इसे केवल बाहर से ही नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इसने तो तुम्हारे साथ में चुपके से कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया, जिसके वजह से हो सकता है कि यह कोई ऑर्डिनरी पिगी बिस्ट ना हो, और ऐसा भी हो सकता है कि आने वाले समय में यह खुद को ग्रो कर ले। तब यह सुनकर वह पिगी बिस्ट भी बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और वो तुरंत फिर से चेन के पास में आ जाता है, जिसके बाद चेन उससे कहती है कि क्या तुमने लीडर की बात सुनी, क्योंकि वो चाहते हैं कि तुम फ्यूचर में एक बिस्ट बनो। जिसके बाद हम देखते हैं कि पिगी बिस्ट भी इस बात से बहुत खुश हो जाता है। यह सुनकर लिन सिन भी कहने लगता है कि वैसे तो हाओ यू भी शुरुआत में छोटा था, जबकि अब तो वह पूरी तरह से बदल गया है। और फिर वो हाओ चेन से पूछता है कि हाओ यू अब फिर से कब बाहर आएगा, जिस पर हाओ चेन उसे बताता है कि पिछले फाइट में हाओ यू काफी थक गया था, जिसके वजह से वह फिर से कुछ देर के लिए आराम करना चाहता है और इसीलिए अब उसे रिकवर होने में कुछ टाइम लगेगा। यह जानकर लिन सिन कहता है कि अब तो हाओ यू यहाँ पर नहीं है, जिसके वजह से हमारे ग्रुप की ताकत बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। तभी इसी वक्त एक सीनियर आकर इनको बाहर आने के लिए कहता है, जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि एक्सोर्सिज्म पास के सभी लोग एक जगह पर आ गए थे, जहां पर लाइट एलिमेंटल स्पिरिट इनमें से किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाली थी। तभी लिन सिन हाओ चेन से कहता है कि वैसे तो आपने वह चीज लाकर होली मून को दे दी थी, लेकिन क्या वो इसे फिर से हमें वापस देने की प्लानिंग कर रहे हैं। तभी होली मून अनाउंस करता है कि मैं तुम्हारे सामने एक चीज को लाने वाला हूँ, जो कि तुम सभी में से किसी का भी हो सकता है। तब यह सुनकर सभी लोग इसके बारे में बात करने लगते हैं और कहने लगते हैं कि आखिरकार यह मिस्टीरियस चीज है क्या। जिसके बाद होली मून कहता है कि लाइट एट्रीब्यूट वाले प्रोफेशनल्स इसे पाने का सपना देखते हैं और इसीलिए मैं चाहता हूं कि लाइट एट्रीब्यूट वाले सभी लोग यहां पर सामने आ जाएं। जिसके बाद हम देखते हैं कि लाइट एट्रीब्यूट वाले सभी लोग सामने आ गए थे और अब लाइट एलिमेंटल स्पिरिट भी यहाँ पर आ जाती है। अब इसे देखते ही यहाँ पर आए हुए सभी लोग काफी एक्साइटेड हो गए थे, जबकि हाओ चेन नोटिस करता है कि होली मून ने अपने पावर का यूज करके इसे हील कर दिया है। तभी लिन सिन भी कहने लगता है कि यह तो सच में लाइट एलिमेंटल स्पिरिट है, जो कि कई हजार सालों से अपीयर नहीं हुआ और इसके अलावा यह चीज इतनी ज्यादा कीमती है कि हम इसे फाइव मिलियन मेरिट पॉइंट से भी नहीं खरीद पाएंगे। यह सुनकर होली मून कहता है ऐसा लगता है कि मुझे अब इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम सभी अपने लाइट ब्रेथ को रिलीज करो। जिसके बाद लाइट एलिमेंटल स्पिरिट अपने हिसाब से तुम में से किसी को चूज करेगी। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि लाइट एलिमेंटल घबराई हुई नजर आती है और इसे देख ऐसा लग रहा था कि शायद वो किसी को खोज रही है, लेकिन इसी के साथ होली मून इन सभी को वार्निंग भी देता है और कहता है कि इसमें जो कुछ भी होगा कोई भी इसमें जबरदस्ती करने की कोशिश नहीं करेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि सभी लोग अपने अपने लाइट ब्रेथ को रिलीज करने लगे थे और वो लाइट एलिमेंटल स्पिरिट को अपने साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए इनवाइट भी करते हैं, लेकिन तभी लाइट एलिमेंटल स्पिरिट को देख ऐसा लगता है कि वो इनमें से किसी को भी पसंद नहीं कर रही और इसी के साथ साथ शायद वो इनसे डर भी रही थी। तभी कमांडर ली और उसके सभी लोग भी अपने अपने लाइट ब्रेथ को रिलीज करना शुरू कर देते हैं और कमांडर ली को ऐसा लग रहा था कि उसकी लाइट ब्रेथ सबसे पावरफुल है, जिसके वजह से लाइट एलिमेंटल स्पिरिट उसके साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगी।
लेकिन असल में लाइट एलिमेंटल स्पिरिट इनमें से किसी के भी साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करना चाहती थी और तभी वो कहने लगती है कि वैसे तो लाइट एलिमेंट वाले यहाँ पर इतने सारे लोग हैं, लेकिन मुझे वो शख्स तो यहाँ पर नजर ही नहीं आ रहा जिसने कि मुझे वहाँ पर बचाया था। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओ ने अपने लाइट ब्रेथ को रिलीज नहीं किया था, जिसे देख सीमा सियान उससे कहता है कि आपने अपने लाइट ब्रेथ को रिलीज क्यों नहीं किया और क्या आप इस तरह के रेयर ट्रेजर को उनके साथ में जाते हुए देखना चाहते हैं। तब इस पर हाओ चेन कहता है ऐसा लगता है कि हमने अपने लाइट का यूज करके उसके चारों तरफ एक केज बना दिया है। और तभी वो फिर से लाइट एलिमेंट से कहता है कि तुम अभी भी काफी वीक हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि लाइट एलिमेंटल स्पिरिट उसके आवाज को पहचान जाती है और अब इसी के साथ वो इसके चेहरे के बारे में याद करके काफी खुश भी हो गई थी। जिसके बाद हम देखते हैं कि सभी लोग लाइट एलिमेंटल स्पिरिट से अपने साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए कह रहे थे, लेकिन लाइट एलिमेंटल स्पिरिट इनमें से किसी के भी बातों के ऊपर ध्यान नहीं देती। इसके बाद हम देखते हैं कि वो फ्लाई करते हुए हाओ चेन के पास में आ रही होती है, जिसे देख कमांडर ली को लगता है कि उसके पास में लाइट एलिमेंट की सबसे हाईएस्ट एफिनिटी है, जिसके वजह से लाइट एलिमेंट उसी के साथ में अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगी। लेकिन तभी लाइट एलिमेंटल स्पिरिट सीधे हाओ चेन के पास में आ जाती है और वो बहुत खुश होते हुए इसके चारों तरफ घूमने भी लगी थी। तब इस बात के वजह से बाकी लोग काफी हैरान हो गए थे, जबकि उधर लिन सिन इस बात से बहुत ज्यादा खुश हो गया था। तभी सभी लोग कहने लगते हैं कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि हाओ चेन ने तो अपने लाइट एलिमेंट को रिलीज भी नहीं किया और इसीलिए इनमें से किसी को भी समझ में नहीं आता कि आखिर ऐसे कैसे हो गया। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि शाइनिंग एंजल ग्रुप के लोग इस बात से इसके ऊपर गुस्सा हो जाते हैं और कमांडर ली भी हाओ चेन से कहने लगता है कि तुमने इसमें जरूर ही कोई चीटिंग किया होगा। अब इसी बात के वजह से वो अपने शाइनिंग एंजल के साथ में इसके ऊपर अटैक करना चाहता था, लेकिन तभी हम देखते हैं कि शायर और बाकी लोग इसे बचाने के लिए इसके सामने आ जाते हैं और शायर फिर कमांडर ली से कहती है कि क्या तुम इसके साथ में फाइट करना चाहते हो, जिसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर आपने इसके पिछले पार्ट को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो भी जरूर देख लेना।